ये बातें करते हुए तीनों आदमी फिटन के पास गए। पीछे पीछे ताहिर अली भी थे। यहाँ सोफिया खड़ी सूरदास से बातें कर रही थी। प्रभु सेवक को देखते ही बोली, प्रभु, यह अंधा तो कोई ज्ञानी पुरुष जान पड़ता है, पूरा फिलासफर है। मिसेस सेवक तू जहाँ जाती है, वहीं तुझे कोई न कोई ज्ञानी आदमी मिल जाता है। क्यों रे अंधे, तू भीख क्यों तू माँगता है? कोई काम क्यों नहीं करता? सोफिया अंग्रेज़ी में, मामा, यह अंधा निरा गंवार नहीं है। सूरदास को सोफिया से सम्मान पाने के बाद ये अपमानपूर्ण शब्द बहुत बुरे मालूम हुए। अपना आदर करने वाले के सामने अपना अपमान कई गुना असह्य हो जाता है। सिर उठाकर बोला, भगवान ने जन्म दिया है, भगवान की चाकरी करता हूँ। किसी दूसरे की ताबेदारी नहीं हो सकती। मिसेस सेवक, तेरे भगवान ने तुझे अंधा क्यों बना दिया? इसलिए कि तू भीख माँगता फिरे। तेरा भगवान बड़ा रखना। लेस दैन चार बज के चौवन मिनट एम सूरदास को सोफिया से सम्मान पाने के बाद ये अपमानपूर्ण शब्द बहुत बुरे मालूम हुए। अपना आदर करने वाले के सामने अपना अपमान कई गुना असह्य हो जाता है। सिर उठाकर बोला, भगवान ने जन्म दिया है, भगवान की चाकरी करता हूँ। किसी दूसरे की ताबेदारी नहीं हो सकती। मिसेस सेवक, तेरे भगवान ने तुझे अंधा क्यों बना दिया? इसलिए कि तू भीख माँगता फिरे। तेरा भगवान बड़ा अन्यायी है। सोफिया अंग्रेज़ी में, मामा, आप इसका अनादर क्यों कर रही हैं कि मुझे शर्म आती है? सूरदास, भगवान अन्यायी नहीं है, मेरे पूर्व जन्म की कमाई ही ऐसी थी। जैसे कर्म किए हैं, वैसे फल भोग रहा हूँ। ये सब भगवान की लीला है। वो बड़ा खिलाड़ी है, घरौंदे बनाता बिगाड़ता रहता है। उसे किसी से बैर नहीं। वह क्यों किसी पर अन्याय करने लगा? को कभी माफ न करती। सूरदास, मिस साहब, अपने पाप सबको आप भोगने पड़ते हैं, भगवान का इसमें कोई दोष नहीं। सोफिया, मामा, ये रहस्य मेरी समझ में नहीं आता। अगर प्रभु यीशु ने अपने रुधिर से हमारे पापों का प्रायश्चित कर दिया, तो फिर ईसाई समान दशा में क्यों नहीं है? अन्य मतावलंबियों की भांति हमारी जाति में अमीर गरीब, अच्छे बुरे, लंगड़े लूले, सभी तरह के लोग मौजूद हैं। इसका क्या कारण है? मिसेस सेवक ने अभी कोई उत्तर न दिया था कि सूरदास बोल उठा, मिस साहब, अपने पापों का प्रायश्चित हमें आप करना पड़ता है। अगर आज मालूम हो जाए कि किसी ने हमारे पापों का भार अपने सिर ले लिया, तो संसार में अंधेर मच जाए। मिसेस सेवक, सोफी, बड़े अफसोस की बात है कि इतनी मोटी सी बात तेरी समझ में नहीं आती। हालाँकि मिसेस सेवक, सोफी, बड़े अफसोस की बात है कि इतनी मोटी सी बात तेरी समझ में नहीं आती। हालाँकि रिवरेंड पिम ने स्वयं कई बार तेरी शंका का समाधान किया है। प्रभु सेवक सूरदास से, तुम्हारे विचार में हम लोगों को वैरागी हो जाना चाहिए। क्यों? सूरदास, हाँ, जब तक हम वैरागी न होंगे दुख से नहीं बच सकते। जॉन सेवक, शरीर में भभूत मलकर भीख मांगना स्वयं सबसे बड़ा दुख है। ये हमें दुखों से क्यों कर मुक्त कर सकता है?
सूरदास साहब, वैरागी होने के लिए भभूत लगाने और भीख मांगने की जरूरत नहीं। हमारे महात्माओं ने तो भभूत लगाने और जटा बढ़ाने को पाखंड बताया है। वैराग तो मन से होता है। संसार में रहे पर संसार का होकर न रहे, इसी को वैराग कहते हैं। मिसेस सेवक हिंदुओं ने ये बातें यूनान के जवाब से सीखी हैं, किंतु यह नहीं समझते कि इनका व्यवहार में। चार बज के सत्तावन मिनट एम ऑल सकता सूरदास साहब, वैरागी होने के लिए भभूत लगाने और भीख मांगने की जरूरत नहीं। हमारे महात्माओं ने तो भभूत लगाने और जटा बढ़ाने को पाखंड बताया है। वैराग तो मन से होता है। संसार में रहे पर संसार का होकर न रहे, इसी को वैराग कहते हैं। मिसेस सेवक हिंदुओं ने ये बातें यूनान के जवाब से सीखी हैं, किंतु यह नहीं समझते कि इनका व्यवहार में लाना कितना कठिन है। ये हो ही नहीं सकता कि आदमी पर दुख सुख का असर न पड़े। इसी अंधे को अगर इस वक्त पैसे न मिले तो दिल में हजारों गालियां देगा। जॉन सेवक हाँ, इसे कुछ मत दो, देखो क्या कहता है। अगर जरा भी भुन भुनाया तो हंटर से बातें करूंगा, सारा वैराग भूल जाएगा। मानता है भीख धोले धोले के लिए मीलों कुत्तों की तरह दौड़ता है, उस पर दावा यह है कि वैरागी हूँ। कोचवान से गाड़ी फिरो, क्लब होते हुए बंगले चलो, हजारों गालियां देगा। जॉन सेवक हाँ, इसे कुछ मत दो, देखो क्या कहता है। अगर जरा भी भुन भुनाया तो हंटर से बातें करूंगा, सारा वैराग भूल जाएगा। मानता है भीख धोले धोले के लिए मीलों कुत्तों की तरह दौड़ता है, उस पर दावा यह है कि वैरागी हूँ। कोचवान से गाड़ी फेरो, क्लब होते हुए बंगले चलो। सोफिया मामा, कुछ तो जरूर दे दो, बेचारा आशा लगाकर इतनी दूर दौड़ा आया था। चाहता हूँ। प्रभु सेवक ओहो, मुझे तो पैसे भुनाने की याद ही न रही। जॉन सेवक हरगिज नहीं, कुछ मत दो, मैं इसे वैराग का सबक देना। गाड़ी चली। सूरदास निराशा की मूर्ति बना हुआ अंधी आंखों से गाड़ी की तरफ ताकता रहा, मानो उसे अब भी विश्वास न होता था कि कोई इतना निर्दयी हो सकता है। वह उपचेतना वह उपचेतना की दशा में कई कदम गाड़ी के पीछे पीछे चला। सहसा सोफिया ने कहा, सूरदास, खेद है, मेरे पास इस समय पैसे नहीं हैं। फिर कभी आऊंगी तो तुम्हें इतना निराश न होना पड़ेगा। अंधे सूक्ष्मदर्शी होते हैं। सूरदास स्थिति को भली भांति समझ गया। हृदय को क्लेश तो हुआ, पर बेपरवाही से बोला, मिस साहब, इसकी क्या चिंता, भगवान तुम्हारा कल्याण करें, तुम्हारी दया चाहिए, मेरे लिए यही बहुत है। सोफिया ने माँ से कहा, मामा, देखा आपने, इसका मन जरा भी मैला नहीं हुआ। प्रभु सेवक हाँ, दुखी तो नहीं मालूम होता। जॉन सेवक उसके दिल से पूछो, मिसेज सेतल गालियां दे रहा होगा। हुआ ऑल। प्रभु सेवक हाँ, दुखी तो नहीं मालूम होता। जॉन सेवक उसके दिल से पूछो, मिसेज सेवक गालियां दे रहा होगा। गाड़ी अभी धीरे धीरे चल रही थी। इतने में ताहिर अली ने पुकारा, हुजूर, यह जमीन पंडा की नहीं, सूरदास की है।
ये कह रहे हैं। साहब ने गाड़ी रुकवा दी। लज्जित नेत्रों से मिसेज सेवक को देखा। गाड़ी से उतरकर सूरदास के पास आए और नम्र भाव से बोले, क्यों सूरदास, यह जमीन तुम्हारी है? सूरदास, हाँ हुजूर, मेरी ही है। बाप दादों की इतनी ही तो निशानी बच रही है। जॉन सेवक, तब तो मेरा काम बन गया। मैं चिंता में था कि न जाने कौन इसका मालिक है, उससे सौदा पटेगा भी या नहीं। जब तुम्हारी है तो फिर कोई चिंता नहीं। तुम जैसे त्यागी और सज्जन आदमी से ज्यादा झंझट न करना पड़ेगा। जब तुम्हारे पास इतनी है ऑल। जॉन सेवक, तब तो मेरा काम बन गया। मैं चिंता में था कि न जाने कौन इसका मालिक है, उससे सौदा पटेगा भी या नहीं। जब तुम्हारी है तो फिर कोई चिंता नहीं। तुम जैसे त्यागी और सज्जन आदमी से ज्यादा झंझट न करना पड़ेगा। जब तुम्हारे पास इतनी जमीन है तो तुमने ये भेष क्यों बना रखा है? सूरदास, क्या करूं हुजूर, भगवान की जो इच्छा है वह कर रहा हूँ। जॉन सेवक, तो अब तुम्हारी विपत्ति कट जाएगी। बस यह जमीन मुझे दे दो। उपकार का उपकार और लाभ का लाभ। मैं तुम्हें मुंह मांगा दाम दूंगा। सूरदास, सरकार, पुरखों की यही निशानी है, बेचकर उन्हें कौन मुंह दिखाऊंगा। जॉन सेवक, यही सड़क पर एक कुआं बनवा दूंगा, तुम्हारे पुरखों का नाम चलता रहेगा। सूरदास साहब, इस जमीन से मोहल्ले वालों का बड़ा उपकार होता है। मोहल्ले वाला का बड़ा उपकार हाता है, कहीं एक अंगुल भर चरी नहीं है। आसपास के सब ढोर यहीं चरने आते हैं। बेच दूंगा तो ढोरों के लिए कोई ठिकाना न रह जाएगा। जॉन सेवक, कितने रुपए साल चराई के पाते हो? सूरदास, कुछ नहीं, मुझे भगवान खाने भर को यूं ही दे देते हैं, तो किसी से चराई क्यों लूं? किसी का और कुछ उपकार नहीं कर सकता तो इतना ही सही। जॉन सेवक आश्चर्य से, तुमने इतनी यही चराई के लिए छोड़ रखी है। सोफिया सत्य कहती थी कि तुम त्याग की मूर्ति हो। मैंने बड़ों बड़ों में इतना त्याग नहीं देखा। तुम धन्य हो, लेकिन जब पशुओं पर इतनी दया करते हो तो मनुष्यों को कैसे निराश करोगे? मैं यह जमीन लिए बिना तुम्हारा गला न छोड़ूंगा। सूरदास सरकार, यह जमीन मेरी है, तुम्हारा गला न आडू न। सूरदास सरकार, यह जमीन मेरी है जरूर, लेकिन जब तक मोहल्ले वालों से पूछ न लूं कुछ कह नहीं सकता। आप इसे लेकर क्या करेंगे? जॉन सेवक, यहाँ एक कारखाना खोलूंगा जिससे देश और जाति की उन्नति होगी, गरीबों का उपकार होगा, हजारों आदमियों की रोटियां चलेंगी। इसका यश भी तुम्ही को होगा। सूरदास हुजूर, मोहल्ले वालों से पूछे बिना मैं कुछ नहीं कह सकता। जॉन सेवक, अच्छी बात है, पूछ लो, मैं फिर तुमसे मिलूंगा। इतना समझ रखो कि मेरे साथ सौदा करने में तुम्हें घाटा ना होगा। तुम जिस तरह खुश होगे उसी तरह खुश करूंगा। ये लो, जेब से पांच रुपये निकालकर मैंने तुम्हें मामूली भिखारी समझ लिया था, उस अपमान को क्षमा करो।
सूरदास हुजूर, मैं रुपये लेकर क्या करूँगा? धर्म के नाते दो चार पैसे दे दीजिए तो आपका कल्याण मनाऊंगा, और किसी नाते से मैं रुपये न लूंगा। जॉन सेवक, तुम्हें दो चार पैसे क्या दूं? इसे ले लो, धर्मार्थ ही समझो। सूरदास, नहीं साहब, धर्म में आपका स्वार्थ मिल गया है, अब ये धर्म नहीं रहा। जॉन सेवक ने बहुत आग्रह किया, किंतु सूरदास ने रुपये नहीं लिए। तब वह हारकर गाड़ी पर जा बैठे। मिसेस सेवक ने पूछा, क्या बातें हुई? जॉन सेवक है तो भिखारी, पर बड़ा घमंडी है। पाँच रुपये देता था, न लिए। मिसेस सेवक है कुछ आशा। जॉन सेवक जितना आसान समझता था उतना आसान नहीं है। गाड़ी तेज हो गई। सरदास लाठी टेकता हुआ धीरे धीरे।